तुम ना मानो मगर यह हकीकत है, तुम ना मानो मगर यह हकीकत है, गणित हर जनरल कंपटीशन की जरूरत है। Goswami Sir के क्लास में बैठ के देखो गणित की दुनिया कितनी खूबसूरत है। Welcome to Goswami Mathematics. आप सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से हमारे इस YouTube channel GOSWAMI MATHEMATICS पर स्वागत है। ठीक है ना, अच्छा है ना, मजा है ना? आइए दोस्तों, मेरे प्यारे दुलारे विद्यार्थियों, हम लोग पढ़ रहे थे चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज में आज हम बहुत खूबसूरत टाइप लेकर आए हैं। जी हां दोस्तों, जैसे आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है, दो वर्ष का साधारण ब्याज 500 और दो वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज 530, तो रेट क्या होगा? हमें पता है कि आप बना लेते होंगे या नहीं बनाते होंगे, लेकिन आज हम आपको यूनिक तरीका सिखाएंगे जिसमें रेट निकालना हो, मूलधन निकालना हो, सब आसानी से निकाल सकते हैं और कंसेप्ट से, इसमें कुछ भी रटने वाला नहीं है। ठीक है, चलिए तो बने रहिए हमारे साथ लास्ट तक इस वीडियो के, और भी अच्छे अच्छे प्रश्न लेकर हम आपको आएंगे इसी वीडियो में। दो वर्ष का साधारण ब्याज 500 और दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज 530 रुपया। आपसे पूछा गया कि रेट क्या होगा, ध्यान लगाएंगे बच्चों, क्या निकालना है, रेट। अब आप देखेंगे कि यहां दो वर्ष का साधारण ब्याज दिया गया और यहां दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दिया गया। कॉन्सेप्ट को समझिए आप, हमें रेट निकालना है। रेट साधारण ब्याज दो वर्ष का कितना है, 500 रुपया है। ये हो गया आपका मूलधन जो कि आपको मालूम नहीं है, ध्यान देना। ये हो गया मूलधन, मालूम जो नहीं है, दो साल है तो पहला साल और दूसरा साल। अब थोड़ा ध्यान देना, साधारण ब्याज क्या होता है कि हर वर्ष बराबर ही मिलता है। अगर किसी ने कहा कि तीन वर्ष का साधारण ब्याज तीन सौ रुपया है, मतलब पहला साल का सौ रुपया, दूसरा साल का सौ रुपया और तीसरा साल का भी सौ रुपया है। किसी ने कहा दो वर्ष का साधारण ब्याज, वहां से जाओ इधर आओ, दो वर्ष का साधारण ब्याज चार सौ रुपया है, इसका मतलब पहला साल का दो सौ, दूसरा साल का भी दो सौ रुपया है। कहा गया दो वर्ष का साधारण ब्याज पांच सौ रुपया, तो साधारण ब्याज हर वर्ष में बराबर मिलता है, साधारण ब्याज हर साल बराबर मिलता है। दो वर्ष का साधारण ब्याज पांच सौ रुपया है, यानी पहला साल अढ़ाई सौ रुपया ब्याज मिला और दूसरा साल भी अढ़ाई सौ रुपया ब्याज मिला। ध्यान देना बच्चों, साधारण ब्याज क्या होता है ना कि हर वर्ष बराबर मिलता है। दो वर्ष का साधारण ब्याज पांच सौ रुपया, इसका मतलब पहला साल भी अढ़ाई सौ रुपया ब्याज मिला और दूसरा साल भी अढ़ाई सौ रुपया ब्याज मिला। साधारण ब्याज हर वर्ष बराबर मिलता है और चक्रवृद्धि ब्याज 530 है, तो यह तीस रुपया बढ़ क्यों गया? साधारण ब्याज 500 था, चक्रवृद्धि ब्याज 530 है, यानी कितना ज्यादा है चक्रवृद्धि ब्याज? तीन सौ तीस रुपया ज्यादा है। ये तीस रुपया ज्यादा क्यों है, ध्यान देना।
जैसे पांच सौ रुपया ब्याज मिला साधारण ब्याज, तो दो भाग में बांट दो, पांच सौ के आधा कर दो, पहला साल अढ़ाई सौ, दूसरा साल भी अढ़ाई सौ। और चक्रवृद्धि ब्याज ये तीस रुपया एक्स्ट्रा है, क्यों? क्योंकि पहला साल का अगर हम चक्रवृद्धि ब्याज निकालें तो मूलधन पर मिलेगा, ठीक है, मूलधन पर ब्याज मिला अढ़ाई सौ रुपया। साधारण ब्याज निकाले चक्रवृद्धि ब्याज, पहला साल का अढ़ाई सौ रुपया साधारण ब्याज भी कहलाएगा और अढ़ाई सौ रुपया चक्रवृद्धि ब्याज भी कहलाएगा। लेकिन अगर हम दूसरा साल चक्रवृद्धि ब्याज निकालें तो मूलधन का ब्याज कितना हुआ अढ़ाई सौ, क्योंकि पहला साल अढ़ाई सौ मूलधन का मिला तो दूसरा साल भी अढ़ाई सौ ही मिलेगा। और ये तीस रुपया जो मिला है, ये तीस रुपया, ये तीस रुपया जो मिला है ना, ये क्या है? ये पिछला साल के ब्याज का ब्याज है, इसीलिए ये तीस रुपया ज्यादा हो गया है। यही चक्रवृद्धि ब्याज 530 क्यों हो गया है, साधारण ब्याज 500 ही क्यों है? क्योंकि पहला साल अढ़ाई सौ मिला, दूसरा साल भी अढ़ाई सौ मिला। लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज में क्या हुआ कि पहला साल अढ़ाई सौ मिला, दूसरा साल भी अढ़ाई सौ मिला, लेकिन मूलधन का ही अढ़ाई सौ मिला ना। और ये जो तीस रुपया एक्स्ट्रा है ये पिछला साल के ब्याज का ब्याज है, यानी अढ़ाई सौ का ब्याज है ये तीस रुपया, ठीक है। यानी अढ़ाई सौ रुपया का ब्याज हुआ तीस रुपया, तो रेट बताओ, रेट बताओ, तीस रुपया ब्याज मिला कितना के? अढ़ाई सौ के, तो सौ के कितना? हल कर देंगे, जीरो जीरो कैंसिल, ठीक है, बारह प्रतिशत रेट आ चुका है। कोई दिक्कत समझ में आया कि नहीं आया? करना क्या है, पांच सौ रुपया दो भाग में बांट दो, अढ़ाई सौ अढ़ाई सौ, एक्स्ट्रा ब्याज है ना जो सूद का सूद है, अढ़ाई सौ का तीस रुपया सूद है, यानी बारह परसेंट ब्याज मिला, ठीक है। <laughs> बच्चों इसका आप फॉर्मूला भी बना सकते हैं, फॉर्मूला मिलता है अक्सर किताबों में, रेट निकालना हो, दो साल के C I S I दिया, देखो फॉर्मूला क्या बना आपने, अढ़ाई, ये तीस रुपया किसका है, तीस रुपया एक्स्ट्रा ब्याज है, यानी तीस है C I minus S I, C I S I का डिफरेंस है ये तीस, और नीचे में किस किस पर ब्याज निकाले, अढ़ाई सौ पर, यानी S I by two गुणे सौ, ये आपका फार्मूला बन गया। ये टू कट के ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो ऐसे फार्मूला भी आपको किताब में मिलता है, रेट निकालना है तो दो गुणे C I minus S I बट्टा में S I गुणे सौ, ठीक है। लेकिन आपको फार्मूला रटने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट ऐसे बनाएंगे, ठीक है। ध्यान देंगे, एक और क्वेश्चन लेते हैं बच्चों इसी तरह का, ठीक है ना। <laughs> अच्छा है ना। किसी ने कहा दो वर्ष का S I छह सौ रुपया और दो वर्ष का, दो वर्ष का C I छह सौ तीस रुपया, ठीक है। दो वर्ष का S I छह सौ रुपया, दो वर्ष का C I छह सौ तीस रुपया। आपसे पूछा गया रेट बताओ, रेट बच्चों रेट निकालना है। दो वर्ष का S I छह सौ, दो वर्ष का C I छह सौ तीस रुपया, रेट निकालना है, ध्यान देना बच्चों। S I छह सौ रुपया यानी पहला साल तीन सौ मिला, दूसरा साल भी तीन सौ मिला। दो वर्ष का S.I. 600 है, यानी पहला साल 300, दूसरा साल 300, सीधे आधा कर देना है। ये 630 है, यानी कितना ज्यादा है, 30 रुपया ज्यादा है C.I. ये 30 रुपया किसका ब्याज है, ये 300 रुपया का ब्याज है, 30 रुपया। तो हमें रेट निकालना है, तो 30 रुपया ब्याज मिला कितना का, 300 का, तो 100 का कितना, सीधे हो गया 10%। ठीक है, तो जब भी दो वर्ष का C.I. S.I. दिया गया हो, प्रश्न को कैसे बनाना है आप समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? ठीक है, चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और ध्यान लगाते हैं। मित्रों गौर फरमाइए और ध्यान, ध्यान लगाइए। तो प्रीवियस क्वेश्चन लेते हैं इस तरह का। बच्चों ध्यान देंगे, क्वेश्चन एक, दो वर्ष का, दो वर्ष का S.I. 270 और दो वर्ष का C.I. दो सौ बेरासी दशमलव एक पांच, कहा गया रेट क्या होगा, रेट निकालना है, मैं ध्यान देना। दो वर्ष का S.I. 270, दो वर्ष का C.I. दो सौ बेरासी दशमलव एक पांच, रेट निकालना है बच्चों, कुछ नहीं करना है। यहां मूलधन लिख लो, S.I. 270 है, यानी पहला साल 135, दूसरा साल भी 135, 270 के दो भाग में बांट देंगे। ये देखो C.I. कितना ज्यादा है, 270 ही दो सौ बेरासी दशमलव पांच है, ज्यादा है बारह दशमलव एक पांच, यानी ये बारह दशमलव एक पांच किसका ब्याज है, 135 का, क्योंकि मूलधन का तो 135 मिल गया ना दूसरे वर्ष में। ये बारह दशमलव एक पांच ज्यादा क्या है, ये सूद का सूद है, यानी बारह दशमलव एक पांच एक सौ पैंतीस का ब्याज मिला तो रेट क्या होगा, ठीक है, बारह दशमलव एक पांच बट्टे में एक सौ पैंतीस गुणे सौ, कोई दिक्कत, दशमलव से डबल जीरो कैंसिल, ठीक है, पंद्रह से कट जाएगा, पंद्रह नवा एक सौ पैंतीस, ये पंद्रह आठ बीसा से पंद्रह एकम पंद्रह, नौ नवा इक्यासी, रेट हो गया नौ परसेंट। कोई दिक्कत मेरे प्यारे दुलारे विद्यार्थियों? ठीक है, यहां रेट आ चुका नौ परसेंट। इसमें अगर मूलधन निकालना रहेगा तो मूलधन भी निकल जाएगा। एक क्वेश्चन लेते हैं मूलधन निकालने वाला। हाँ, जो लोग फॉर्मूला रटते हैं ना उसके लिए मूलधन निकालना मुश्किल हो जाता है, थोड़ा वक्त लगता है लेकिन मूलधन निकल जाता है फॉर्मूला रटने वाले को। लेकिन अगर आप कॉन्सेप्ट जानते हैं तो जल्दी निकालिएगा। क्वेश्चन है, दो वर्ष का S.I., दो वर्ष का S.I. 900 और दो वर्ष का C.I. नौ सौ चौवन, आपसे कहा गया मूलधन बताओ, ध्यान देना। दो वर्ष का S.I. 900 और दो वर्ष का C.I. नौ सौ चौवन, क्या निकालना है, मूलधन, प्रिंसिपल निकालना है। बहुत इजी क्वेश्चन है, बस ये प्रिंसिपल हो गया जो आपको पता नहीं है, ठीक है। अब S.I. है नौ सौ चौवन, यानी पहला, सॉरी S.I. है 900, यानी पहला साल साढ़े चार सौ, दूसरा साल साढ़े चार सौ, सीधे आधा कर दो। S.I. है 900 यानी पहला साल साढ़े चार सौ, दूसरा साल साढ़े चार सौ, ये चौवन रुपया एक्स्ट्रा है, चौवन रुपया एक्स्ट्रा है मतलब ये साढ़े चार सौ का ब्याज है चौवन रुपया, ठीक है ना, S.I. C.I. का डिफरेंस। अब देखो चौवन रुपया ब्याज मिला साढ़े चार सौ का, ठीक है, तो मूलधन का कितना, मूलधन का साढ़े चार सौ ब्याज मिला। अब सोचो साढ़े चार सौ का ब्याज है चौवन रुपया, तो कितना मूलधन का ब्याज है साढ़े चार सौ। नहीं तो अगर आपको रेट निकालना है तो रेट तो यहाँ से तुरंत निकल जाएगा। रेट निकालना है तो चौवन रुपया ब्याज मिला कितना का, साढ़े चार सौ का, तो सौ का कितना ये आपका रेट हो जाएगा। ठीक है, ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल, नौ पचे पैंतालीस और नौ छक्के नौ छक्का चौवन, नौ पचे पैंतालीस, पांच दूनी के दस। अगर रेट पूछेगा तो इस प्रश्न का उत्तर हो गया बारह परसेंट। अगर रेट पूछा तो बस हो गया बारह परसेंट, लेकिन रेट नहीं, हमें मूलधन पूछा गया है, यानी बारह परसेंट रेट है मूलधन, मूलधन पर भी बारह परसेंट ब्याज मिला होगा, यहां भी बारह परसेंट मिला होगा और ये भी बारह परसेंट मिला होगा। तो मूलधन के बारह परसेंट का मान है साढ़े चार सौ रुपया, मूलधन के बारह परसेंट का मान है साढ़े चार सौ रुपया, तो मूलधन कितना, साढ़े चार सौ गुणे सौ बटे में बारह। ये साढ़े चार सौ ब्याज किस पे मिला है, मूलधन पे मिला है डायरेक्ट। ठीक है, छह दूनी बारह, छह नौ चौवन, नब्बे, दो सौ कटा पचास बारह, हमारा उत्तर आ चुका, मूलधन है पैंतालीस सौ रुपया। ठीक है, <laughs> उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आप आसानी से समझ गए होंगे। रेट निकालना हो या मूलधन निकालना हो, चुटकी में निकाल लीजिएगा। हाँ, जरूर कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है, और शेयर करना भी नहीं भूलिएगा। ध्यान लगाएंगे, गौर फरमाएंगे। अगला प्रश्न लेते हैं मेरे प्यारे दुलारे विद्यार्थियों, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन है आपका, आपके स्क्रीन पे, किसी राशि का, ध्यान देंगे, क्वेश्चन लिख रहे हैं, किसी राशि का आठ प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज के दर से, किसी राशि का आठ प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज के दर से, दर से प्रथम वर्ष का ब्याज, प्रथम वर्ष का ब्याज अड़तालीस रुपया है, तो दूसरे वर्ष का ब्याज क्या होगा, दूसरे वर्ष का ब्याज क्या होगा। बहुत साधारण सा प्रश्न है, लेकिन शानदार क्वेश्चन है बाबू, छोटा है, बहुत अच्छा है, ध्यान देना। किसी राशि का आठ प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज के दर से प्रथम वर्ष का ब्याज अड़तालीस रुपया है, तो दूसरे वर्ष का ब्याज क्या होगा। पहला साल का C.I दिया गया, दूसरे साल का C.I निकालना है, ना रेट दिया गया है ना मूलधन दिया गया, ध्यान देना कैसे निकलेगा। सॉरी, रेट दिया गया है, मूलधन नहीं दिया गया। अब देखो ये मूलधन हो गया, पहला साल और दूसरा साल। एक बात ध्यान देना, पहला साल का C.I हो या S.I हो बराबर होता है, बताए हैं ना, क्योंकि पहला साल डायरेक्ट मूलधन पर ही ब्याज मिलता है। ये आठ परसेंट ब्याज मिला, यानी मूलधन का आठ परसेंट मिला, तो कितना मिला, अड़तालीस रुपया। पहला वर्ष का ये ब्याज दिया है अड़तालीस रुपया, तो पहला वर्ष का C.I हो या S.I हो सेम होता है, क्योंकि पहला साल में सूद का सूद नहीं मिलता है, डायरेक्ट मूल का ही सूद मिलता है, मूलधन पर ही ब्याज मिलता है। तो आठ परसेंट मूलधन का मिला तो कितना मिला, अड़तालीस। ठीक है, चलो पहला साल अड़तालीस मिला तो दूसरा साल भी मूलधन का आठ परसेंट अड़तालीस ही मिलेगा।
पहला साल 48 मिला तो दूसरा साल भी 48 ही मिलेगा अगर साधारण ब्याज निकालना हो तब। पहला साल तो केवल हमें मूलधन का ब्याज मिला, अगर हम चक्रवृद्धि ब्याज निकालते हैं तो पहला साल कोई सूद का सूद नहीं मिलेगा, लेकिन दूसरा साल मिलेगा। दूसरा साल, पहला साल क्या ब्याज था 48, उसका 8% मिलेगा। तो 48 का 8% निकालो, अट्ठाईस चौसठ के चार, हाथ में लगा छह, आठ चौक बत्तीस, छह अड़तीस, और दो अंक के बाद दशमलव दे देंगे तीन दशमलव आठ चार, यानी दूसरा साल सूद का सूद क्या हुआ तीन दशमलव आठ चार। ये सर पहला साल क्यों नहीं, पहला साल बार बार करें सिर्फ साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज बराबर होता है क्योंकि सिर्फ मूलधन पे मिलता है। पहला साल 48 तो दूसरा साल 48, अब दूसरा साल सूद के सूद भी लेंगे। पहला साल का सूद क्या था 48, उसका 8% ले लिए तीन दशमलव आठ चार। दूसरे साल का हमें ब्याज निकालना है, 48 में तीन दशमलव आठ चार जोड़ देंगे, ठीक है, अड़तालीस तीन इक्यावन दशमलव आठ चार, ठीक है। कोई दिक्कत यहां मूलधन मूलधन निकालने का टेंशन नहीं, डायरेक्ट निकल जाएगा, कॉन्सेप्ट रहेगा तब। चलें आगे बच्चों, कोई दिक्कत, बना लेंगे इस क्वेश्चन को भी, ओके ठीक है। इस तरह का एक और प्रश्न लेते हैं और ध्यान लगाते हैं। पांच प्रतिशत के दर से रेट है पांच प्रतिशत वार्षिक, रेट है पांच प्रतिशत वार्षिक। अब प्रथम वर्ष का ब्याज है, प्रथम वर्ष का S.I. है चालीस रुपया और दूसरे वर्ष का, प्रथम वर्ष का C.I., प्रथम वर्ष का C.I. चालीस रुपया, दूसरे वर्ष का C.I. हमें निकालना है, ठीक है। यह भी उसी तरह का क्वेश्चन है, रेट है पांच प्रतिशत वार्षिक, प्रथम वर्ष का C.I. चालीस, दूसरे वर्ष का C.I. निकालना है। बच्चों ये मूलधन हो गया, प्रथम वर्ष का ब्याज है चालीस, तो पहला साल चालीस तो दूसरा साल भी चालीस, और ये किस पे मिला है पांच परसेंट मूलधन पे, यहां भी पांच परसेंट मूलधन पे। अब सूद का सूद ले लेंगे, चालीस का पांच परसेंट ले जोड़ देंगे, चालीस का पांच परसेंट क्या होगा दो होगा, कोई दिक्कत, तो दूसरे वर्ष का ब्याज आ चुका हमारा बयालीस, ठीक है ना। तो ये सब प्रश्न अब आसानी से आप बना लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले टाइप में चलते हैं। पहला क्वेश्चन अगले टाइप का, कोई धनराशि, कोई धनराशि तीन वर्षों में चौबीस सौ और चार वर्षों में पच्चीस सौ बीस हो जाता है तो वार्षिक ब्याज की दर ज्ञात करें, ठीक है। कोई धनराशि तीन वर्षों में चौबीस सौ और चार वर्षों में पच्चीस सौ बीस हो जाता है तो दर ज्ञात करें। आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है, तीन वर्षों में चौबीस सौ, यानी कोई धनराशि का तीन वर्ष का मिश्रधन चक्रवृद्धि ब्याज से हो गया चौबीस सौ रुपया। तीन वर्ष का मिश्रधन चौबीस सौ रुपया और चार वर्ष का मिश्रधन मिश्रधन पच्चीस सौ बीस रुपया। क्वेश्चन में कहा गया दर बताइए। अब बच्चों ध्यान देंगे, ये तीन साल का मिश्रधन है चौबीस सौ रुपया। अगर इस पैसा को हम बैंक से निकाल लेते हैं अभी तो हमको चौबीस सौ रुपया मिलेगा। ये हमारे लिए मिश्रधन है क्योंकि इसमें मूलधन भी है और ब्याज भी है। तीन वर्ष का मिश्रधन चौबीस सौ रुपया और चार वर्ष का मिश्रधन पच्चीस सौ बीस रुपया रेट निकालना है। अगर हम तीन साल बाद पैसा निकालने जाएँगे बैंक से तो बैंक हमको चौबीस सौ रुपया देगा। ये चौबीस सौ रुपया देगा क्योंकि ये मिश्रधन है, इसमें मूलधन भी है और ब्याज भी है। लेकिन इस पैसा को अगर हम नहीं निकालते हैं, छोड़ देते हैं, तो ये अगले वर्ष के लिए, ये अगले एक वर्ष के लिए ये पैसा रह जाएगा बैंक के पास। और ये अगला एक वर्ष के लिए पैसा क्या कहलाएगा? ये पैसा अब मिश्रधन नहीं कहलाएगा। अगर हम निकाल लिए तो मिश्रधन है, छोड़ दिए तो अब ब्याज चौबीस सौ पर मिलेगा। साधारण ब्याज में ऐसा नहीं होता है, लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज में ऐसा होता है। यह अब मिश्रधन है लेकिन अगले साल के लिए मूलधन का काम करने लगेगा क्योंकि इस पर आगे पैसा मिलेगा। इसमें मूलधन भी है और ब्याज भी है, और चक्रवृद्धि ब्याज कहता है मूल पर भी ब्याज लेंगे और सूद पर भी हम ब्याज लेंगे, यानी मूल और सूद दोनों है तो इस टोटल पे ब्याज मिलेगा। और वही एक वर्ष का ब्याज मिला है चौबीस सौ से हो गया पच्चीस सौ बीस, यानी एक सौ बीस रुपया ब्याज मिला है। तो रेट निकालना है तो एक सौ बीस रुपया ब्याज मिला चौबीस सौ पर, तो सौ पर कितना, हमारा उत्तर आ चुका है पांच परसेंट। ठीक है, तो एक साल का डिफरेंस रहे ना, तीन साल, चार साल, पांच साल, छह साल, सात साल, आठ साल, अगर एक साल का डिफरेंस रहे तो बस इतना बता देना है कि कितना प्रतिशत अधिक है, ये वाला इससे कितना परसेंट अधिक है। यानी रेट निकालना है तो चौबीस सौ से पच्चीस सौ बीस हो गया, बढ़ा कितना, एक सौ बीस रुपया बढ़ा चौबीस सौ पर, तो सौ पर कितना, पांच प्रतिशत। अगर एक साल का डिफरेंस रहे बस, तो बस चेक कर लेना कितना परसेंट ज्यादा है। एक साल के लिए लागू होगा, दो साल के तीन साल के लिए नहीं लागू होगा। हम उसको भी बताएँगे कि दो साल का डिफरेंस रहे, तीन साल का डिफरेंस रहे तो क्या होगा, लेकिन आज पढ़िए एक साल वाला, अगले क्लास में हम लोग दो साल तीन साल भी पढ़ेंगे। ठीक है, क्योंकि पहले एक साल सीखिएगा तभी ना दो साल तीन साल डिफरेंस वाला सीखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और ध्यान लगाते हैं, गौर फरमाते हैं। क्वेश्चन है आपका, एक और क्वेश्चन है, एक निश्चित धनराशि, आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है, एक निश्चित धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज के दर से तीन वर्ष एवं दो वर्ष से प्राप्त मिश्रधन का अनुपात है इक्कीस अनुपात बीस। तीन वर्ष का मिश्रधन, तीन वर्ष का मिश्रधन एवं दो वर्ष का मिश्रधन, ठीक है, तीन वर्ष का मिश्रधन क्वेश्चन में दिया है, तीन वर्ष का मिश्रधन और दो वर्ष का मिश्रधन का रेशियो है इक्कीस अनुपात बीस। तो कहा गया कि रेट बताइए। अब बताओ, पहले तो दो साल के मिश्रधन मिला होगा ना, तो दो साल के मिश्रधन बीस मिला, एक साल और छोड़ दिए तो इक्कीस हो गया, यानी ब्याज कितना मिला, एक रुपया। रेट निकालना है तो एक रुपया ब्याज किस पे मिला, इक्कीस पे कि बीस पे? पहले दो साल का था ना, तो बीस पे ब्याज मिला, एक रुपया का ब्याज मिला बीस पे, इधर उधर से गड़बड़ाना नहीं, एक रुपया ब्याज मिला बीस पे तो सौ पे कितना, पांच प्रतिशत वार्षिक। ठीक है। <laughs> चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं और ध्यान लगाते हैं। इसी तरह का एक और क्वेश्चन लेते हैं। मित्रों ध्यान दीजिएगा और गौर फरमाइएगा। क्वेश्चन है, कोई धनराशि तीन, कोई चक्रवृद्धि ब्याज से कौन सी धनराशि, ध्यान लगाना क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, चक्रवृद्धि ब्याज से कौन सी धनराशि एक वर्ष के अंत में साढ़े छह सौ, एक वर्ष का मिश्रधन एक वर्ष में साढ़े छह सौ और दो वर्ष में छह सौ छिहत्तर, दो वर्ष में छह सौ छिहत्तर। तो कहा गया कि मूलधन बताइए, चक्रवृद्धि ब्याज से कौन सी धनराशि, यानी मूलधन मालूम नहीं है। अब ध्यान देना, मूलधन एक वर्ष बाद बढ़ के 650 हो गया, फिर यही 650 अगले साल छोड़ दिए तो 676 हो गया, क्योंकि अब अगले साल के लिए साढ़े छह सौ पे ब्याज मिलेगा ना, तो मूलधन हमको निकालना है। मूलधन एक साल छोड़ दिए तो साढ़े छह सौ हो गया, फिर इस साढ़े छह सौ को एक साल छोड़ दिए तो छह सौ छिहत्तर हो गया। तो अब बताओ साढ़े छह सौ से छह सौ छिहत्तर हो गया, ब्याज कितना मिला, पच्चीस रुपया। रेट निकालना होगा तो यही क्वेश्चन बन गया, पच्चीस रुपया ब्याज मिला साढ़े छह सौ पे तो सौ पे कितना, ठीक है, कोई दिक्कत, जीरो, पच्चीस रुपया ब्याज मिला साढ़े छह सौ पे तो सौ पे कितना। रेट निकालना हो तो यहीं पे रेट निकल गया, सॉरी छब्बीस रुपया है ना, छब्बीस रुपया, साढ़े छह सौ छह सौ छिहत्तर, छब्बीस, छब्बीस रुपया ब्याज मिला साढ़े छह सौ पे तो सौ पे कितना, तेरह पचे पैंसठ, तेरह दूनी के छब्बीस, पांच दूनी के दस, चार परसेंट। रेट पूछेगा तो यही चार परसेंट हो जाएगा, लेकिन रेट नहीं, हमें मूलधन निकालना है, तो मूलधन निकल जाएगा बाबू। मूलधन एक साल बाद साढ़े छह सौ हो गया, यानी चार परसेंट बढ़ने के बाद साढ़े छह सौ हो गया, तो मूलधन है कितना, तो चार परसेंट मतलब एक बटा पच्चीस, अब बढ़ा तो छब्बीस बटा पच्चीस। अब मिश्रधन से मूलधन निकालना है तो सीधे उल्टा गुणा कर देंगे, छब्बीस बटा पच्चीस को उल्टा गुणा कर दिए, पच्चीस बटा में छब्बीस, तेरह दूनी के छब्बीस, तेरह पचे पैंसठ, इकट्ठा पच्चीस पच्चीस, हाँ छह सौ पच्चीस रुपया। ठीक है, कोई दिक्कत? <laughs> रेट निकालना जरूरी नहीं था, सिर्फ इतना भी सोच लेते कितना गुना हो रहा है ना, उतना उल्टा गुना कर देते आ जाता, लेकिन इस प्रश्न में हमने रेट निकालना भी सिखाया। ठीक है, अच्छा है। चलिए तो रखते हैं आज यहीं तक। बताइएगा कमेंट करके वीडियो कैसा लगा, इसको खूब शेयर कीजिए। ठीक है, bye bye, take care, love you.